हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? Jogendra Pal चैनल में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है और आज फिर से एक नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे। इसी नाप तोल के साथ आज बात होगी, कुछ नाप तोल की जो इकाइयाँ हैं उन पर आज फिर चर्चा करेंगे। तो आज की चर्चा करेंगे कि एक एक घन मीटर में एक घन मीटर में कितने यूएस गैलन होते हैं। मतलब घन मीटर, ये मतलब घन मीटर उसको कहते हैं जिसकी उनतालीस पॉइंट तीन सात इंच इधर से और इतना इधर से, इतना इधर से, इतना इधर से, और खड़ी ऊंचाई भी इसकी सीधी इस प्रकार से हो तो ये घन मीटर बन जाएगा, घन मीटर हो जाएगा। तो सवाल यह है कि एक घन मीटर में कितने यूएस गैलन होते हैं? तो एक घन मीटर बराबर एक एक घन मीटर बराबर दो सौ चौंसठ पॉइंट सत्रह बीस सत्रह बीस यू एस गैलन होते हैं। मतलब यदि एक घन मीटर में यूएस के जो गैलन है उनको डाला जाए तो वो दो सौ चौंसठ दशमलव सत्रह बीस आ जाएँगे। एक घन गज बराबर एक घन गज बराबर कितने हम्म, एक घन गज बराबर कितने गज कितने यूएस गैलन, एक घन गज बराबर कितने यूएस गैलन होंगे, मतलब उसके अंदर आ सकते हैं। तो एक घन गज में एक घन गज कितना होता है? छत्तीस इंच इधर, छत्तीस इंच इधर, छत्तीस इंच इधर, छत्तीस इंच इधर, और खड़ी ऊंचाई भी छत्तीस इंच। तो ये एक चौकोर डब्बा बन जाएगा, इसे कहेंगे घन गज। तो इस घन गज में कितने यूएस गैलन आ सकते हैं? तो इसमें यूएस गैलन आएँगे दो सौ एक पॉइंट नौ सात तीन छः इतने चूँकि मीटर में ज़्यादा आएँगे और घन गज में, घन गज में कम आएँगे, तो इतने यूएस गैलन आएँगे। जबकि एक यूएस गैलन, एक यूएस गैलन जो होता है वो तीन दशमलव अठहत्तर चौवन, जबकि यूएस गैलन तीन दशमलव अठहत्तर चौवन लीटर का होता है। यदि तीन दशमलव अठहत्तर चौवन लीटर को डाला जाए बार बार एक घन गज में तो दो सौ एक दशमलव सत्तानवे छत्तीस लगभग दो सौ दो बार डाला जाएगा और घन गज भर जाएगा। तो एक घन गज में दो सौ एक दशमलव सत्तानवे छत्तीस यूएस गैलन यानी गैलन बराबर इतने लीटर, तीन दशमलव अठहत्तर चौवन लीटर का एक गैलन होता है। US United State of America का जो गैलन होता है वो, उसकी बात करें तो अब फुट फिट में देख लेते हैं। तो एक घन फिट बराबर, घन फिट वही, इसको भी आप समझ लीजिए, इधर से बारह इंच और इधर से भी बारह इंच, इधर से भी बारह इंच, इधर से भी बारह, और खड़ी ऊंचाई भी इसकी बारह इंच, तो ये एक चकोर डब्बा बन जाएगा, घन फीट बन जाएगा। तो इसमें जो है कितने U S U S गैलन आएँगे, तो इसमें एक क्यूबिक फीट बराबर सात पॉइंट अड़तालीस जीरो पाँच, सात पॉइंट अड़तालीस जीरो पाँच गैलन आएँगे। मतलब लगभग अट्ठाईस लीटर के आसपास इसमें आ जाएगा, पानी हो या तेल हो। क्योंकि यदि हम सात दशमलव अड़तालीस जीरो पाँच गुणा तीन दशमलव सात आठ पाँच चार करेंगे तो ये अट्ठाईस पॉइंट इकतीस अड़सठ आ जाएगा। तो इतना एक फीट में तेल आ सकता है, पानी आ सकता है, जो उनका माप हो, जो भी उनकी माप, जो भी आप डालना चाहे उतना आ सकता है। तो हमने ये सीखा। अब बात कर लेते हैं यू के। ये तो यूएस, यूएस के जो गैलन है, US United State of America gallon, उसे हमें देखा कि मीटर घन मीटर में कितना आएगा और घन गज में कितना आएगा और घन फीट में कितना आएगा। अब यू के गैलन की बात करते हैं। United Kingdom, U N I T E D United K I N G Kingdom यानी इंग्लैंड, इंग्लैंड, इनका अलग माप होती है। इनके में कुछ ज़्यादा, इनका जो गैलन होता है वो थोड़ा बड़ा होता है। तो एक घन मीटर में कितने यू के गैलन, एक घन मीटर में कितने यू के गैलन आएँगे? तो इसमें जो है एक घन मीटर में दो सौ उन्नीस दशमलव छियानवे इक्यानवे इक्यानवे यू के गैलन भरे जा सकते हैं, भरे जा सकते हैं। इस जानकारी को आप नोटिस करिए यहाँ से। एक घन मीटर में कितने यू के गैलन आएँगे? तो अगर घन मीटर है उनतालीस पॉइंट तीन सात, वो यहाँ पर मैं बता चुका हूँ पहले, एक घन मीटर में कितने यू के गैलन भरे जा सकते हैं? तो दो सौ उन्नीस दशमलव छियानवे इक्यानवे यू के गैलन भरे जा सकते हैं। और एक यू के गैलन, एक यू के गैलन बराबर होता है चार पॉइंट चौवन साठ, चार दशमलव चौवन साठ लीटर का, मतलब साढ़े चार लीटर के आसपास जो है एक गैलन होता है यू के, यूनाइटेड किंगडम का। तो उसको जब बारेंगे तो दो सौ उन्नीस बार दो सौ उन्नीस दशमलव छियानवे लगभग दो सौ बीस बार डाला जाएगा तो वो जो है एक घन मीटर भर जाएगा। यदि इतने गैलन इसमें डाले जाएं, दो सौ उन्नीस बार साढ़े चार चार लीटर, दो सौ बीस बार साढ़े चार चार लीटर जब ऑयल डाला जाएगा तो ये भर जाएगा। तो अब बात करते हैं कि एक घन गज में कितने लीटर होते हैं, एक घन गज में कितने, सॉरी कितने यू के, यू के गैलन होते हैं। तो एक घन गज में कितने यू के गैलन, एक सौ अड़सठ दशमलव सत्रह बयासी, एक सौ अड़सठ दशमलव सत्रह बयासी बार आप साढ़े चार चार लगभग साढ़े चार चार लीटर तेल को आप डाल सकते हैं एक घन गज में। तो यदि आप एक सौ अड़सठ बार डालोगे साढ़े चार चार लीटर लगभग तेल को, इतने तेल को चार दशमलव चौवन साठ लीटर का एक यू के गैलन होता है। इसको आप अगर इतनी बार डालोगे तो एक घन गज भर जाएगा। तो ई आई यू कह लेगी एक घन गज में एक सौ अड़सठ दशमलव सत्रह बयासी यू के गैलन यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड वाले गैलन आते हैं। तो अब इसमें लास्ट क्वेश्चन है कि एक घन फीट में कितने यू के गैलन होते हैं? एक घन फीट छः दशमलव बाईस अठासी। यहाँ देखिए, छः दशमलव बाईस अठासी गैलन होते हैं एक घन फीट में। वो भी यूके यूके गैलन, यूनाइटेड किंगडम के जो गैलन है वो छः दशमलव बाईस बार, लगभग सवा छः बार उसको छः बार डालना पड़ेगा इतना इतना मटेरियल को। चार दशमलव चौवन साठ वाले वज़न को या धारिता वाले, धारिता को एक गैलन को डालना पड़ेगा तो ये घन फीट में आ जाएगा। तो एक घन फीट में छः दशमलव बाईस अट्ठासी गैलन यू के यूनाइटेड किंगडम के होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये तमाम चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। एक बार फिर ध्यान से देख लीजिए इन चीज़ों को। मैं ऊपर से घन मीटर के बारे में बता सका हूँ, घन गज के बारे में आपको बता दिया है, घन फीट के बारे में आपको फ़र्क क्या रहेगा यूएस गैलन और यूके गैलन, इन दोनों का पैमाना अलग अलग होता है। इंग्लैंड का पैमाना तेल को नापने का कुछ अलग है और अमेरिका का, यूनाइटेड स्टेट का अलग है। तो ये आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। तो <clears throat> आपसे विदा लेता हूँ, अगली कुछ नई बात के साथ आपके साथ फिर से बात साझा होगी, शेयर की जाएगी। चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियो को और शेयर करिए, बेल आइकन को आप प्रेस करिए। जय हिंद, जय भारत।